Hello and welcome to future clicks. दोस्तों, आज अपने पास निकॉन का 850 जो कि एक डीएसएलआर कैमरा है, यानी d850। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस कैमरे से हम किस प्रकार से बेस्ट फोटोग्राफी कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। उससे पहले आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो से या इस कैमरे से हम किस प्रकार से बेस्ट फोटोग्राफी के लिए कौन-कौन सी वो सेटिंग्स हैं जिनको हम अप्लाई करेंगे तो हमें बहुत अच्छी इमेज मिलने वाली है। चाहे आप वेडिंग्स के अंदर काम कर रहे हैं या फिर आप कोई इवेंट में काम कर रहे हैं, चाहे कैसा भी आप काम इस कैमरे से कर रहे हैं, तो बिल्कुल आपको कौन-कौन सी सेटिंग्स है वो मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों, ये एक डीएसएलआर full frame camera है जैसा कि आपको मालूम है, और इसका जो मेगापिक्सल है 45.7 मेगापिक्सल ये कैमरा है। अब हम बात करते हैं कि इसकी जो बेस्ट Photography Settings कौन सी है। तो दोस्तों, आपको जहाँ तक मालूम है, किसी भी कैमरे में हम जैसे फ़ोटोग्राफी करते हैं तो हमें तीन चार चीज़ों का बहुत ही ध्यान रखना होता है। पहला तो आपको जैसे फोकस क्या रखना है, दूसरा आपको वाइट बैलेंस क्या सेट करना है, तीसरा आपको आपकी जो एक्सपोजर सेटिंग्स है वो कौन सी आपको यूज में लेनी है। तो ये तीन चार चीज़ें मिलके आपको बेस्ट फ़ोटो क्लिक करने की हेल्प करती है। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे, सबसे पहले इस कैमरे की बात करें तो आपको जो इसका डायल बटन मोड होता है, इस पे आप देखेंगे कि आपको यहाँ पे चार बटन दिए गए हैं, यानी चार कौन-कौन से, वाइट बैलेंस, क्वालिटी, मोड और मीटरिंग। तो इनको हम यहाँ से डायरेक्ट ही सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो वाइट बैलेंस को जैसे हम प्रेस करेंगे तो आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे जो आप स्क्रीन देख रहे हैं इस पे जैसे मैं प्रेस करूँगा वाइट बटन तो आपको बिल्कुल यहाँ पे केल्विन पे मैंने डाला हुआ है, तो आप केल्विन यहाँ से सेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में क्वालिटी का बटन अगर मैं प्रेस करूँगा तो यहाँ पे आपको जो फ़ोटो की क्वालिटीज़ है, जिसमें आपको फाइन, लार्ज या फिर मीडियम, स्मॉल, ये सारी सेटिंग्स आपको मिलती है। इसके अलावा मोड की अगर हम बात करें तो आपको बिल्कुल हमेशा मैनुअल मोड के अंदर ही कैमरे को यूज में लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैनुअल मोड में यह कैमरा अभी डाला हुआ है। इसके बाद में आपका आता है मीटरिंग, बिल्कुल आप कॉर्नर के अंदर देख सकते हैं, तो मैंने सेंटर विडेट इसमें डाला हुआ है, तो बिल्कुल आप यही सेटिंग्स कर लीजिए। इसके अलावा अगर हम बात करें डिस्प्ले पे अब आते हैं, तो डिस्प्ले मैं थोड़ा इसका टिल्ट कर देता हूँ जिससे कि देखने में आसानी हो जाए। तो डिस्प्ले पे अभी जो सेटिंग्स आप देख रहे हैं वो लगभग आप अगर फोटोग्राफी से जुड़े हुए हैं तो बिल्कुल आपको मालूम होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं कि इस कैमरे में सबसे पहले हम फोकस कौन सा काम में लें या फिर इस कैमरे में कौन-कौन सा फोकस हमें मिलता है। तो मैं आपको कैमरे के साइड में दिखाता हूँ, यहाँ पे एक बटन दिया गया है जिससे आप मैनुअल और ऑटो फोकस कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो बटन है इसको मैं प्रेस करूँगा जैसे ही मैं इस बटन को प्रेस करूँगा तो आपके सामने आपका फोकस मोड और एरिया मोड दोनों आ जाते हैं। अब ये दोस्तों यहाँ पे आपको कौन सा फोकस मोड और कौन सा एरिया मोड यूज में लेना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमेशा जैसे आप फोटोग्राफी करते हैं तो आपका जो नीचे फोकस मोड है ये आपका सिंगल या फिर कंटिन्यू, ठीक है, ये दो ऑप्शन आपको इस कैमरे में मिलते हैं। और अगर आपको एरिया मोड्स सेलेक्ट करने हैं तो बिल्कुल आप कैमरे को कभी भी ऑटो में ना रखें, आप बिल्कुल इसमें सिंगल पॉइंट ऑटो फोकस रखें, जिससे कि आपको बेस्ट फ़ोटो क्लिक मिलेगी और वो जो फ़ोटो होगी वो बिल्कुल भी आउट नहीं होने वाली है, क्योंकि एक पर्टिकुलर पॉइंट पे हम फोकस करेंगे उसके बाद में फ़ोटो को क्लिक करेंगे। तो ये फोकस हो गया। इसके अलावा अगर हम बात करें कि इस कैमरे के अंदर अपने को फोकस एरिया कौन-कौन से मिलते हैं तो वो भी देख लेते हैं। तो इसमें जैसे आप सिंगल में आपको मिलेगा सिंगल पॉइंट, इसके अलावा आपको ग्रुप मिल जाता है और यहाँ पे ऑटो मिल जाता है। तो तीन आपको ऑप्शंस मिलते हैं एरिया मोड्स के ऑटो फोकस में। इसके अलावा अगर हम बात करें ऑटो फोकस एस के अलावा ऑटो फोकस कंटिन्यू में, तो यहाँ पे आपको जैसे ऑटो तो मिलता ही है, इसके अलावा अगर हम बात करें तो सिंगल पॉइंट आ जाता है। उसके बाद में आपके पास नाइन पॉइंट्स आ जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं एक बार पहले आपको ये बता देता हूँ कि इस कैमरे में आपको 153 ऑटो फोकस पॉइंट्स मिलते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट अपना आता है नाइन पॉइंट्स, इसके बाद में आपका आता है ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स, इसके बाद में आपका सेवेंटी टू पॉइंट्स फोकस, इसके बाद में आपका आता है 153 जो फोकस पॉइंट्स है वो आप यूज में ले सकते हो, यानी फुल सेंसर को आप यूज में ले सकते हो। तो ये हो गई आपकी फोकस की। इसके बाद में हम बात करते हैं वाइट बैलेंस की। तो दोस्तों वाइट बैलेंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे मैंने बटन बताया था आपको, इस बटन से आप बिल्कुल कर सकते हैं वाइट बैलेंस। और इसके अलावा जैसे मैं इस बटन को प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे आपको वाइट बैलेंस अभी केल्विन सेट किया हुआ है, ऊपर आपको केल्विन की वैल्यू दिख रही है। अगर मैं इसको चेंज करना चाहूँ तो बिल्कुल आप कर सकते हैं, जिससे आपके पास प्री आ गया है, इसके बाद में आपका ऑटो आ गया है, इसके बाद में आपका सनलाइट आ गया है, इसके बाद में आपका फ्लोरोसेंट लाइट्स ये आ गया है, और यहाँ पे आपको फ्लैश मोड आ गया है। तो इस प्रकार से आपको अलग-अलग तरीके के वाइट बैलेंस इस कैमरे में मिलते हैं। और मेन्यू के अंदर अगर जाके हम बात करें कि आपको जैसे वाइट बैलेंस सेट करना हो तो बिल्कुल आप मेन्यू के अंदर फ़ोटो शूटिंग मेन्यू में आ जाइए और यहाँ पे आपको मिलेगा नीचे वाइट बैलेंस। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे जो वाइट बैलेंस आपको जैसे क्लाउडी है, flash, direction light, fluorescent light, natural light, ये सारे आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। टेम्परेचर भी यहाँ पे आपको मिल जाता है, प्रीसेट मैनुअल्स भी यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं इमेज की जो क्वालिटी होती है वो हम कौन सी रखें इस कैमरे में। तो बिल्कुल आप मेन्यू के अंदर ही हम बात करें तो मेन्यू में आपको यहाँ ऊपर ही इमेज की क्वालिटी मिल जाती है। जैसे फ़ोटो शूटिंग मेन्यू में आ गए और उसके बाद में हम आएंगे इमेज साइज़ और इमेज क्वालिटी, ये दोनों चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती है। तो इमेज क्वालिटी की तो अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलते हैं। ज़्यादातर हम वेडिंग्स के अंदर जैसे जेपैग में शूट करेंगे तो जेपैग फाइन या फिर जेपैग फाइन प्लस, यहाँ पे जो ये स्टार लगा हुआ है ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इनमें आपकी अच्छी क्वालिटी के फ़ोटोज़ आप कैप्चर कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें जैसे इमेज साइज़ की, तो इमेज साइज़ कौन सी रखें, तो यहाँ जेपैग में अगर अगर हम बात करें तो आप स्मॉल, मीडियम और लार्ज, तीन आपके पास ऑप्शन है। तीनों में से आप जो भी बेस्ट बेस्ट तो यही रहेगा कि आप जब तक अपनी जो इमेज साइज़ है वो हमेशा लार्ज रखेंगे तो उतनी ही ज़्यादा डिटेल और उतनी अच्छी क्वालिटी की इमेज आपको प्राप्त होने वाली है। तो यहाँ पे आप बिल्कुल लार्ज या फिर मीडियम ये चूज कर सकते हैं। अगर आपको अच्छी क्वालिटी लेनी है तो बिल्कुल आप लार्ज को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद में दोस्तों अगर हम बात करें जैसे जो डायनेमिक रेंज होती है कैमरे की, तो डायनेमिक रेंज में हम मान लीजिए डे के अंदर तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है लाइट वगैरह की, लेकिन नाइट की फ़ोटोग्राफी में आपको लाइटिंग से बिल्कुल खेलना होता है, तो वहाँ पे आपको किस प्रकार से मैनेज करना है अपने कैमरे की सेटिंग्स को। तो बात आती है आईएसओ की, तो ये जो कैमरा है इसका जो आईएसओ है वो कम से कम आप 64 आपको अवेलेबल है। जैसे मान लीजिए मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे मिनिमम अगर आईएसओ की अगर हम बात करें तो 64 ये यहाँ से स्टार्ट होके मैक्सिमम आपका जो आईएसओ जाएगा वो two five six double zero तक जाएगा। इसको आप एक्सपेंड भी कर सकते हैं। तो इतना ज़्यादा आईएसओ पे हमें कभी भी काम करना नहीं है, तो बिल्कुल हम लो जितना हो सके उतना कम आईएसओ अपने कैमरे में सेट करेंगे। और जितना अच्छा आप एक्सपोजर सेटिंग्स को रखेंगे, जिसमें एक्सपोजर ट्रायंगल की जो सेटिंग्स होती है, अपर्चर है आपका, शटर स्पीड है और आपका आईएसओ है, तो ये चीज़ें आप जैसे इनका किस प्रकार से हम कॉम्बिनेशन रखते हैं, यही आपकी जो फ़ोटो आपकी क्लिक होने वाली है उसमें आपको दिखाई देने वाली है कि जो सेटिंग्स अपन ने करी है वो प्रॉपर हुई या नहीं हुई। इसके अलावा और जो सेटिंग्स आती है फ़ोटो में, तो वो आपकी आती है पिक्चर कंट्रोल्स। तो पिक्चर कंट्रोल में भी ये कैमरा आपको ऑटो का भी ऑप्शन देता है, जो हम कभी भी काम में नहीं लेने वाले हैं। स्टैंडर्ड, दोस्तों ये जो स्टैंडर्ड फीचर है इसको आप यूज में ले सकते हैं। स्टैंडर्ड में अगर मान लीजिए आप बाद में कोई फ़ोटोग्राफी या आपका जो फ़ोटो है वो एडिट नहीं करना चाहते हैं और यहीं से आप सब कुछ करना चाहते हैं, तो मान लीजिए यहाँ पे आपका जो कॉन्ट्रास्ट है, ब्राइटनेस है या फिर सिचुएशन है, इनको आप बढ़ा सकते हैं थोड़ा बहुत, जैसे कॉन्ट्रास्ट बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा आप सिचुएशन को थोड़ा बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको बढ़ा के दिखा देता हूँ। ये देखिए जो वैल्यूज़ है आपकी बिल्कुल चेंज हो रही है। सिचुएशन बढ़ा सकते हैं।
और अपने जैसे मान लीजिए हमें बाद में अपनी जो पिक्चर है उनको एडिट करना है तो बिल्कुल आप सब कुछ नॉर्मल रख दीजिए, इसमें कुछ भी आपको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे मान लीजिए आपने कुछ छेड़छाड़ कर दी है और आप अगर परेशान हो गए कि मैंने सेटिंग्स छेड़ दी है, अब पता नहीं क्या होगा, तो कुछ नहीं है, यहाँ पे रीसेट का बटन है, इसमें आप रीसेट कर दीजिए। जो भी आपकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स है इस पिक्चर कंट्रोल की वो अपने आप बाय डिफ़ॉल्ट वापस हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप जैसे स्टैंडर्ड या नेचुरल या विविड, ये तीन जो पिक्चर प्रोफाइल कंट्रोल्स हैं इनको आप यूज़ में ले सकते हैं। मोनोक्रोम का जो आपका पिक्चर कंट्रोल है ये नेगेटिव यानी कि आपका जो ब्लैक एंड वाइट जो फ़ोटोज़ होती है वो यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे लैंडस्केप है, फ्लैट है। दोस्तों फ्लैट जो पिक्चर कंट्रोल है इसमें आपके जो कलर है बिल्कुल ही फीके आते हैं। तो इस प्रकार से इस पिक्चर कंट्रोल्स को आप यूज में ले सकते हैं। तो ये सारी सेटिंग्स हो गई। अब इस कैमरे के अंदर जो फ़ोटो शूटिंग मेन्यू में जो आपको ऑप्शंस दिख रहे हैं उनके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। जो अपने काम की चीज़ें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे पहला आपका फ़ोटो शूटिंग मेन्यू बैंक, इसमें आपको कुछ नहीं करना है, छोड़ दीजिए जैसा भी है। स्टोरेज फोल्डर आपका N eight N D eight five zero इसी नाम से आप रखिए हमेशा, क्योंकि यही आपका कैमरे का मॉडल है। नेक्स्ट आ जाते हैं अपनी जो स्लॉट आते हैं मेमोरी कार्ड के, उनके ऊपर प्राइमरी स्लॉट सिलेक्शन। तो हमेशा आप जैसे एक्स क्यू डी कार्ड और एस टी कार्ड दो ऑप्शन मिलते हैं, यानी इस कैमरे में आप एक्स क्यू डी कार्ड भी लगा सकते हैं और नॉर्मल जो आपका एस टी कार्ड होता है वो भी लगा सकते हैं। तो आप हमेशा एक्स क्यू डी कार्ड अपने कैमरे में रखिए और उसको प्राइमरी सिलेक्शन में या प्राइमरी स्लॉट में सेलेक्ट कर लें, जिससे कि आपकी जो भी फ़ोटोज़ हैं वो आपकी डायरेक्ट इसी कार्ड के अंदर सेव होगी। इसके बाद में आपका सेकेंडरी स्लॉट आता है, तो उस सेकेंडरी स्लॉट को आप किस प्रकार से यूज में लेना चाहते हैं तो वो सेटिंग्स आपको यहाँ पे मिलेगी। यानी उसको ओवरफ्लो, यानी आपका जो एक्स क्यू डी कार्ड है वो अगर भर गया है, फुल हो गया है, तो आप उसको ओवरफ्लो यानी उसके बाद में आप एस टी कार्ड को यूज में लेना चाहते हैं तो आप ओवरफ्लो को यूज में लीजिए। इसके अलावा मान लो आप बैकअप के तौर पे रखना चाहते हैं कि उसमें भी एक फ़ोटो जाए और उसकी कॉपी आपके सेकंड वाले कार्ड के अंदर भी जाए, तो यहाँ पे आप बैकअप कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे रो प्लस जेपेग यानी दोनों भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये हो गई। इसके बाद में हम चलते हैं इमेज एरिया। आप हमेशा इसके अंदर जो एफ एक्स है थर्टी सिक्स ट्वेंटी फोर ये रखिए, आपको पूरा सेंसर आपको यूज में लेना आपके कैमरे का, क्योंकि इतना बड़ा कैमरा आपने लिया है तो आप क्रॉप सेंसर के साथ में क्यों फोटोग्राफी करेंगे। तो यहाँ पे आप थर्टी सिक्स ट्वेंटी फोर रखिए। इसके बाद में हम चलते हैं नेक्स्ट, अपनी क्वालिटी के बारे में मैंने आपको बता दिया, इमेज साइज़ भी बता दी और आईएसओ सेंसिटिविटी इसको आपको कम से कम यूज में लेनी है। और वाइट बैलेंस का आपके पास मैंने बता दिया, सेट पिक्चर कंट्रोल भी आ गया है और कलर स्पेस अडोबी रहेगा आपका। और एक्टिव डिलाइट आपका हमेशा नॉर्मल रखिए आप। इसके बाद में जो अपनी सेटिंग्स आती है वो मैं आपको बताता हूँ। ये साइलेंट व्यू फोटोग्राफी। तो दोस्तों ये जो कैमरा है डीएसएलआर कैमरा है और आप जानते हैं डीएसएलआर जो कैमरा होते हैं उनका जो मैकेनिज्म होता है वो शटर के हिसाब से होता है, यानी शटर आता है इनके अंदर और शटर जैसे ही क्लिक करते हैं तो फोटो तो शटर की आवाज़ आती है। तो इस कैमरे से आप साइलेंट फोटोग्राफी भी कर सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छा फीचर इस कैमरे के अंदर आपको मिल जाता है। साइलेंट लाइव व्यू फोटोग्राफी, यानी जैसे मान लीजिए ये जो कैमरा है इसको मैं लाइव व्यू कर देता हूँ और यहाँ पे मैंने पिक्चर को लेना है तो क्या करूँगा, शटर बटन को प्रेस करूँगा तो आवाज़ आएगी शटर की। तो मैं चाहता हूँ कि ये शटर की आवाज़ ना आए, तो आपको आना है इस सेटिंग के अंदर, फोटोग्राफी के अंदर, लास्ट में आपको साइलेंट लाइव व्यू फोटोग्राफी मिलेगी, इसमें आ जाइए और यहाँ पे आपको दो मोड मिलते हैं। तो पहले वाले मोड में आप कैमरे को सिलेक्ट करके ऑन कर दीजिए। उसके बाद में आप फ़ोटो को क्लिक करेंगे तो आपके पास शटर की जो आवाज़ है वो नहीं आएगी। मैं अभी आपको प्रैक्टिकल दिखाता हूँ। ठीक है, कोई आवाज़ नहीं आई। अभी मैं आपको थोड़ा आईएसओ बढ़ा के इसकी एक फ़ोटो दिखाता हूँ। ये पिक्चर आ गई। कोई भी आपका जो शटर का जो आवाज़ है वो बिल्कुल ही इस कैमरे में नहीं आएगा। तो इस प्रकार से आप इस कैमरे से साइलेंट फोटोग्राफी भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर लीजिए। इसी तरह के वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पे मिलने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.